ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। मैं हूं विशी और आप देख रहे हैं born to invest YouTube channel. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हमारा जो next week है उसमें कौन कौन से ऐसे स्टॉक है जिसमें आपको swing trading के लिए अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते। और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो जो हमारा पहला स्टॉक है वो है बर्जर पेंट। अभी बर्जर पेंट मैंने क्यों लिया, तो आप देख रहे हो कि बर्जर पेंट अभी सपोर्ट के पास है, ये इसका सपोर्ट है और इसके पास ये चैनल बना रहा है। तो अभी ये चैनल बना रहा है इसलिए इसको मैंने लिया है। अगर ये इन फ्यूचर मतलब next week में आपको चैनल का प्रॉपर तरीके से अपसाइड या डाउन साइड किसी भी ओवर साइड प्रॉपर ब्रेकआउट मिल जाता है तब आप अपना व्यू उस साइड रख सकते हो, लेकिन जब तक ये चैनल में तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। लेकिन मैं पर्सनली डाउन साइड देख रहा हूं, अगर ये डाउन साइड का प्रॉपर ब्रेकआउट दे देता है तब मैं इसमें पर्सनली ट्रेड करूंगा। लेकिन अगर आपको इसमें ट्रेड लेना है तो अपसाइड ब्रेकआउट पे भी ट्रेड ले सकते हो, लेकिन अपना स्टॉप लॉस और वो सब कुछ सही से रखिए, बाद में इसमें ट्रेड लीजिए। जो इसके बाद का हमारा स्टॉक है उसके बारे में बात कर लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है भारती एयरटेल। अभी भारती एयरटेल देखो ये क्या है कि ये राइजिंग सपोर्ट लाइन पे सपोर्ट लेता लेता अप जा रहा है। हाल फिलहाल क्या किया इसने, अपने ऑल टाइम हाई से रेजिस्टेंस लेके ये नीचे आया और राइजिंग सपोर्ट से सपोर्ट लेके ऊपर चला गया। तो अभी इसमें आप क्या कर सकते हो, या तो क्या है कि ये राइजिंग सपोर्ट लाइन का नीचे की साइड प्रॉपर ब्रेकआउट होने दीजिए, या तो क्या कीजिए ऑल टाइम हाई का जो रेजिस्टेंस है उसको अप साइड ब्रेकआउट होने दीजिए। अगर ये किसी भी एक साइड प्रॉपर ब्रेकआउट दे देता है तब आप इसमें अपना ट्रेड ले सकते हो, लेकिन पहले आप अपनी एनालिसिस कीजिए, बाद में ही कोई ट्रेड लीजिए। तो जो भारती एयरटेल है वो भी एक अच्छा आपको क्या है कि next week के लिए मिल सकता है। अगर ये किसी भी एक साइड आपको प्रॉपर ब्रेकआउट दे देता है तो आप इसमें अपना ट्रेड बना सकते हो। और मेरे हिसाब से ये क्या है कि फिर से अपने रेजिस्टेंस के पास जाएगा, अपर की साइड जाके इधर डबल टॉप बना सकता है। डबल टॉप बना के अगर ये प्रॉपर इस लाइन का ब्रेकआउट कर देता है तो मैं पर्सनली इसमें अपनी पोजीशन बनाऊंगा शॉर्ट साइड के लिए। तो इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है अमरा राजा बैटरी। अभी इसमें देखो ये भी कितने टाइम से एक क्या है कि कंसोलिडेट मोड में ही चल रहा है, थोड़ा अपर जा रहा है, अपर रेजिस्टेंस फेस करता है, नीचे आ जा रहा है, नीचे सपोर्ट फेस करता है, ऊपर चला जा रहा है। तो अगर ये इन फ्यूचर कोई भी एक साइड अगर ये रेंज ब्रेकआउट कर देता है, प्रॉपर तरीके से रेंज ब्रेकआउट होना चाहिए, उसके बाद ही आप इसमें ट्रेड ले सकते हो। लेकिन कोई भी ट्रेड लेने से पहले आप अपनी एनालिसिस कीजिए, उसके बेसिस पे ही आप एंट्री लीजिए। तो जो हमारा तीसरा स्टॉक था वो था अमरा राजा बैटरीज, जिसमें हाल फिलहाल एक कंसोलिडेट मोड में है। अगर ये कोई भी एक साइड प्रॉपर ब्रेकआउट दे देता है तब आप इसमें अपनी एंट्री बना सकते हो। अभी हम इसके बाद का जो हमारा आखिरी स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है सन फार्मा।
सन फार्मा आप देखिए एक अच्छी सी अपसाइड देखने को मिली, बाद में क्या किया, एक हेड एंड शोल्डर जैसा इसने पैटर्न बना दिया है। मैं इसको ड्रॉ कर लेता हूँ सो आपको और बेटर आइडिया है। तो देखो ये अपसाइड आया, ये इधर से नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आ रहा है। अगर ये इसका प्रॉपर ब्रेकआउट कर देता है, ये जो रेड लाइन है उसका प्रॉपर ब्रेकआउट करके ये नीचे चला जाता है, तब आप इसमें शॉर्ट साइड के लिए जा सकते हो। इसमें हमारा ओनली शॉर्टिंग व्यू ही है, क्योंकि अगर हेड एंड शोल्डर कंप्लीट हो गया तो आपको एक अच्छी सी डाउन साइड देखने को मिल सकती है। सो इसीलिए हम इसको शॉर्ट के लिए देख रहे हैं। अगर हमें इसमें प्रॉपर ब्रेकआउट मिल गया हेड एंड शोल्डर का, तब हम शॉर्ट के लिए जाएंगे। तो ये थे चार स्टॉक जो आप next week नजर बनाए रखें इस पे। अगर किसी में भी आपको प्रॉपर एंट्री मिले तो आप अपने एनालिसिस के ऊपर इसमें एंट्री ले सकते हो। लेकिन जो पहले है कि आप अपनी एनालिसिस कीजिए, किसी को ब्लाइंडली फॉलो करने की जरूरत नहीं। अगर आप कोई देखते हो कि चलो किसने ये सजेस्ट किया है, किसी ने ये सजेस्ट किया है, ओके कोई बात नहीं, आप उसको देखिए। अगर कुछ आपको इसमें समझ में आ रहा है तभी आपको इसमें ट्रेड लेना है। इन सिंपल आप अपनी एनालिसिस कीजिए, बाद में ही कोई ट्रेड लीजिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।